जय हिंद, नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आज इस वीडियो में बात करेंगे icici bank का जो Cash deposit charges है, जो cash से रिलेटेड ट्रांजैक्शन के जो चार्जेस है icici में क्या रिवाइज हुआ है। तो दोस्तों, अगर आपका icici bank में saving account है या आप खुलवाना चाहते हैं तो ये आप, आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, या आप नॉलेज के लिए आप भी देख सकते हैं, क्योंकि आज के डेट में डिजिटल इंडिया का चल रहा है, गवर्नमेंट का एजेंडा है, तो हर बैंकों में Cash deposit के चार्जेस या Withdrawal के चार्जेस बहुत ज़्यादा हो चुका है। तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप समझिए कि जो क्या Cash deposit रिवाइज हुआ है, तो सबसे पहला है अकाउंट। मैं अकाउंट टाइप बाय बताऊंगा, क्योंकि icici bank में अगर मैं देखूं तो यहाँ हर तरीके के अकाउंट है, रेगुलर saving account है, प्रिविलेज बैंकिंग अकाउंट है, वेल्थ मैनेजमेंट अकाउंट है, टाइटेनियम अकाउंट है। तो मैं हर अकाउंट में आपको चार्जेस का अलग अलग स्लैब है, तो आप वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा और देखिएगा कि आपके पास कौन सा अकाउंट है और कितना आप Cash deposit कर सकते हैं। क्योंकि सबसे बड़ा जो पेन एरिया होता है अकाउंट में वो चार्जेस का ही होता है कि आप अकाउंट खुलवाते हैं और आपका जो जमा पूंजी है उसके ऊपर से चार्ज कर जाता है, तो बहुत पेन एरिया है। तो आप समझ के अगर आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो आपको रुपया भी चार्ज नहीं कटेगा। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले सबसे पहले अकाउंट टाइप में icici bank का जो बेसिक saving account होता है, रेगुलर saving account होता है, सबसे स्टार्टिंग का saving account है, जिसके अंदर आपको रेगुलर सैलरी अकाउंट भी होता है और इसके अंदर क्या है और भी वेरिएंट होता है, like senior citizen account, kiddie account, जैसे किड्डी अकाउंट के अंदर जो यंग स्टार अकाउंट जिसको बोलते हैं, women advantage account, senior citizen account जिसमें फोर्टी फाइव हंड्रेड मेंटेन करना होता है, फ्रीडम saving account, या आप आपके पास क्या है ए बी है, इनकैपेसिटेड saving account है, या ब्लाइंड saving account है, मतलब कि डायरेक्ट लिंक saving account है, या असेट लिंक saving account है। अगर आपने कोई लोन लिया है, अपने कोई भी असेट लोन लिया है, उसके अगेंस्ट में एक saving account खुलवाया है, तो उस अकाउंट में अगर Cash deposit कराते हैं तो क्या चार्ज है। सबसे पहले देखिए नंबर ऑफ लिमिट, मतलब क्या लिमिट आपको दिया जाता है। नंबर ऑफ cash लिमिट आपको चार ट्रांजेक्शन अलाउ है अगर आपके पास ए अकाउंट है तो। आप ध्यान रखिएगा कि रेगुलर अकाउंट है आपके पास तो only four cash deposit transaction कर सकते हैं, deposit एंड Withdrawal बोथ मिला करके, यहाँ ध्यान देखिए दोनों मिला करके हैं। उसके अलावा क्या है कि आप अगर इसके फ्री के एबव जाते हैं तो आपको डेढ़ सौ रुपये पर ट्रांजेक्शन प्लस जीएसटी का चार्ज देना पड़ता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपके पास अगर ये अकाउंट है तो केवल आप चार ट्रांजेक्शन अलाउ है, आप deposit Withdrawal दोनों मिला करके। अब चलिए अब देखते हैं आगे कि आप कितना मैक्सिमम करते हो। मैक्सिमम इसमें आप दो लाख रुपया आप deposit या Withdrawal कर सकते हैं इन अ मंथ। उसके अलावा क्या होता है, icici bank में जो इसको कैटेगराइज किया गया है होम लोकेशन और नॉन होम लोकेशन, मतलब कि जहां पे आपका जिस ब्रांच में आपका खाता है या आप कहीं दूर जाते हैं तो आप ध्यान रखिएगा कि अगर आपका जिस ब्रांच में खाता है वहां जाते हैं तो आप दो लाख रुपया जमा कराते हैं, उसके अलावा जाते हैं deposit कराते हैं तो आपको हज़ार रुपया पर पाँच रुपया आपको पे करना पड़ता है। लेकिन डेढ़ सौ रुपया तो मिनिमम है। अगर आपका बियॉन्ड लिमिट आपने दो लाख एक हज़ार रुपया जमा करा दिया तो आपको डेढ़ सौ रुपया प्लस जीएसटी आपको देना ही देना है, करेक्ट। उसके बाद क्या है, नॉन होम ब्रांच, मतलब कि आपका लोकेशन किसी और लोकेशन में है, इसके अंदर दोनों आता है। अगर आपने जहां ब्रांच में खाता खुलवाया है या आपने किसी अकाउंट को कहीं से पोर्ट करवाया है तो पोर्टेड ब्रांच ही आपका बेस लोकेशन होता है, तो आप ध्यान रखिएगा इसमें। तो आप जो नॉन बेस लोकेशन में जो cash की ट्रांजेक्शन कर सकते हैं वो twenty five thousand rupees per day का कर सकते हैं। इसके अंदर बहुत ज़्यादा चार्ज लगता है लोगों का, और मेरे पास लास्ट वीडियो में बहुत सारी क्वेरी भी आई है कि जो चार्जेस है वो चार्जेस लग रहे हैं। तो और इसमें दूसरा देखिए, आपका पच्चीस हज़ार से ऊपर आपका जाता है इन ए डे की बात हम कर रहे हैं, तो पाँच रुपया पर ट्रांजेक्शन इसमें लगता है। उसके बाद क्या है, third party cash transaction sum total deposit and withdrawal दोनों मिला करके हैं, और up to a limit twenty five thousand पर ट्रांजेक्शन डेढ़ सौ रुपया पर, अगर उसके ऊपर लिमिट के बियॉन्ड जाते हैं तो डेढ़ सौ रुपया का ट्रांजेक्शन इसमें for senior senior customer young star account while the limit twenty five thousand per transaction will be applicable the account will not be charge, मतलब पच्चीस हजार रुपये तक में senior citizen young star account में आपको कोई चार्ज नहीं लगेगा थर्ड पार्टी एक्शन में। चलिए अब दूसरा वेरिएंट देखते हैं। इसके अलावा क्या icici bank में जो दूसरा वेरिएंट होता है सिल्वर saving account, जिसके अंदर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मेंटेन करना होता है, उस अकाउंट में नंबर ऑफ लिमिट आपको पांच cash ट्रांजेक्शन दिया जाता है, मतलब कि आपको रेगुलर में चार था, यहाँ है पांच cash ट्रांजेक्शन। उसके ऊपर एज वेल आपको डेढ़ सौ रुपया पर ट्रांजेक्शन आपको पे करना है। इसके अलावा क्या है, इसमें भी मैक्सिमम आप दो लाख ही cash जमा करा सकते हैं, या सिल्वर हो चाहे रेगुलर हो, दोनों में आप दो लाख ही जमा कर सकते हैं। ध्यान देने वाली बात है। उसके बाद एज it is आपका चार्जेस है, अगर दो लाख से आपका बियॉन्ड जाता है तो उसके ऊपर आपका पाँच रुपये थाउजेंड रुपीज़ पे, और आपको सब्जेक्ट टू डेढ़ सौ रुपया तो आपका है ही। इसमें भी सेम आपके जो अप्लीकेबल है नॉन होम ब्रांच और होम ब्रांच, तो दोनों का सेम स्टोरी है, और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का आपका deposit. तो एज यूजुअल केवल आपको रेगुलर सेविंग में और सिल्वर सेविंग में एक ही अंतर है कि आप वहाँ चार ट्रांजेक्शन कर सकते थे, यहाँ पांच cash ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। आप ये समझ लीजिए पांच cash ट्रांजेक्शन मतलब आप सौ सौ रुपए के भी cash deposit कर रहे हैं वो भी पांच नंबर में आएगा। अगर आप पचास पचास के भी आप आपने चार कर दिया तो वो आपके चार में आएगा। इसमें आपने मिला करके करते हैं वो पांच ट्रांजेक्शन में आ जाएगा। इसके अलावा चलते हैं icici bank में जो सबसे अधिक खाता जो खुलता है वो गोल्ड saving account होता है, जिसके अंदर twenty five thousand, fifty thousand, sorry, fifty thousand rupees maintain करना होता है। गोल्ड saving account या मैग्नम saving account या गोल्ड सैलरी अकाउंट भी होता है उसके अंदर में। इसमें देखिए, इसमें भी आपके जो Cash deposit जो आपके ट्रांजेक्शन लिमिट पर मंथ का है वो है फाइव, मतलब सेम है, जो सिल्वर में है वही गोल्ड में है। इसके अलावा क्या है, जो वैल्यू ऑफ लिमिट है इसमें आपका टू लैक्स, इसमें भी आपको दो लाख तक ही Cash deposit है, मतलब कि दोनों deposit और विड्रॉल दोनों मिला करके। तो दोस्तों ये तीनों वेरिएंट में आपका दो लाख से ऊपर Cash deposit per month नहीं है, बस दो लाख ही कर सकते हैं। आप ध्यान रखिएगा, अगर आपका icici bank में रेगुलर सेविंग, सिल्वर सेविंग या गोल्ड saving account है तो ध्यान रखिएगा महीने में दो लाख से ऊपर आप मत करिएगा Cash deposit Withdrawal दोनों मिला करके, नहीं तो आपको चार्ज लग जाएगा। इसके अलावा समझते हैं icici bank में गोल्ड के अलावा टाइटेनियम saving account होता है। टाइटेनियम saving account जिसमें सवा लाख रुपया मेंटेन करना होता है, इसके अंदर आप जाते हैं तो आपका नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन बढ़ जाता है, मतलब सात cash ट्रांजेक्शन आप कर सकते हैं मंथ के अंदर में। और इसके ऊपर बियॉन्ड जाते हैं तो डेढ़ सौ रुपये एज यूजुअल पहले है। इसके अब बात क्या है, इसमें दो लाख से पांच लाख रुपया हो, हो जाता है, मतलब कि वहां आपने अगर तीनों वेरिएंट में देखा है, रेगुलर में, सिल्वर में, गोल्ड में, तो पांच लाख था, इसमें दो लाख था, इसमें आप पांच लाख तक का आप कैश विड्रॉल या deposit कर सकते हैं महीने के अंदर में। और पांच लाख से ऊपर जाने पे एज यूजुअल है, आप थाउजेंड रुपीज पर पांच रुपये है और मिनिमम डेढ़ सौ रुपया तो है ही। तो दोस्तों आप देखिए एक एक करके बहुत बारीकी समझने वाली बात है कि मैं एक एक करके रिकैप भी करते चलता हूं जिससे आपको समझने में आसानी होगा। उसके बाद चलते हैं icici bank में जो उसके बाद जो सबसे बड़ा अकाउंट होता है वेल्थ मैनेजमेंट अकाउंट या प्राइवेट बैंकिंग, ये बहुत बड़ा अकाउंट होता है icici bank में जो वेल्थ मैनेजमेंट अकाउंट है। इसके अंदर क्या है, कैश जो deposit ट्रांजेक्शन है वो दस दिया गया है, मतलब महीने के अंदर दस कैश का आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। और इसके अंदर एज यूजुअल आप डेढ़ सौ रुपया आपका ट्रांजेक्शन का आपका चार्जेस लगेगा अगर होता है तो। और इसके अंदर जो मैक्सिमम जो Cash deposit अलाउ है वो पंद्रह लाख रुपए। तो मैं फिर से आपको रिकैप कर दूं, रेगुलर में दो लाख रुपए, सिल्वर में दो लाख रुपए, गोल्ड में दो लाख रुपए, टाइटेनियम में पांच लाख रुपए और प्लेटिनम आपको वेल्थ मैनेजमेंट के अंदर में पंद्रह लाख रुपए, मतलब, मतलब कि इसमें टाइटेनियम में पांच लाख रुपए और वेल्थ मैनेजमेंट में पंद्रह लाख रुपए आप महीने में Cash deposit Withdrawal दोनों मिला के कर सकते हैं। तो दोस्तों आप ध्यान रखिएगा, आगे अगर आप कोई ट्रांजेक्शन करते हैं तो कैश से रिलेटेड जो भी ट्रांजेक्शन है तो आप उ, उस, उसमें ध्यान से करें, जिसको आ, आपके जो चार्जेस हैं उसमें चार्जेस ना लगे आपको और आपका अकाउंट सही ढंग से चलता रहे। तो वीडियो में बनाने के लिए thank you very much, please like and subscribe करें।